नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव। आप हमारे साथ देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम बात अपने देश की। यूं तो देश में तमाम तरह के मुद्दे ज्वलंत हैं, पर मुद्दों पर ना जाते हुए हम कुछ ऐसे इतिहास की बात करें, हम कुछ ऐसे कीर्तिमान की बात करेंगे जिनका सीधा सरोकार हमारे देश से है, हमारे देश की संस्कृति से है, हमारे देश के स्वास्थ्य से है और हमारे देश की वैश्विक पहचान से है। वैसे अगर हम बात करें तो राष्ट्रपति का चुनाव भी आज हुआ, इसके अलावा जो राजनीतिक सरगर्मियां हैं वो भी लगातार चल रही हैं। पर इन सरगर्मियों के बीच में एक महत्वपूर्ण खबर है और वो खबर यह है कि भारत ने अपने 200 करोड़ का जो कोरोना वैक्सीनेशन का रिकॉर्ड है वो पूरा कर लिया है और महज 18 महीने में ये रिकॉर्ड को पूरा किया है। अगर हम कोरोना वैक्सीनेशन की बात करें तो भारत चीन के बाद दूसरा सबसे बड़ा देश बन गया है पूरे विश्व का, जहां पर 200 करोड़ का कोरोना वैक्सीनेशन की डोज का यहां पर रिकॉर्ड बनाया गया है। अगर हम रिकॉर्ड की बात करें तो भारत 2021 में चीन से भी आगे निकल चुका था और 2021 के रिकॉर्ड की हम बात करें तो भारत ने 2021 में 32 करोड़ के लगभग डोज लगाकर, डबल डोज, पहली डोज सेकंड डोज, 32 करोड़ से ज़्यादा के डोज लगाकर विश्व में पहला स्थान प्राप्त किया था। उसके बाद अमेरिका, यूके, जर्मनी और फ्रांस थे, चीन नहीं था। और अगर हम अमेरिका की बात करें जो कि हमारे पास दूसरे नंबर पर था, तो अमेरिका में जो वैक्सीनेशन अभियान की शुरुआत थी वो लगभग लगभग 14 दिसंबर से हुई थी, तो वहीं भारत में ये शुरुआत 16 जनवरी से हुई। 16 जनवरी 2021 से हमारे देश में वैक्सीनेशन की शुरुआत हुई और वैक्सीनेशन की शुरुआत भी एक चरणबद्ध तरीके से हुई और वो चरणबद्ध तरीका इतना महत्वपूर्ण था कि देश में प्रत्येक नागरिक को समय से वैक्सीन लगी। और अगर हम वैक्सीनेशन की बात करें तो लगभग लगभग जो आईसीएमआर की रिपोर्ट है, जो वर्ल्ड की रिपोर्ट है, स्वास्थ्य संगठन की रिपोर्ट है, वो ये बताती है कि जिन जिन्होंने कोरोना की वैक्सीन लगवाई थी, बावन फीसदी लोग कोरोना वैक्सीन के कारण मृत्यु की आगोश में नहीं गए, यानी उनकी मृत्यु नहीं हुई। और जो आठ परसेंट लोग थे जिनके अंदर कुछ भ्रांति थी या जो किसी बात के चलते नहीं लगवा पाए या कुछ उनके अंदर संशय था, वो जितने भी लोग कोरोना से संक्रमित हुए सभी लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ी। तो यहाँ पर जो कोरोना वैक्सीनेशन है वो महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि भारत में ही दो वैक्सीनों का निर्माण हुआ, एक कोविशील्ड और एक कोवैक्सीन। सीरम इंस्टीट्यूट ने इन वैक्सीनों को बनाया और सबसे बड़ी बात यह है कि इस वैक्सीनेशन को हमने बनाया तो है ही है, साथ ही साथ इन वैक्सीन को हमने निर्यात भी किया, जो अपने आप में एक बड़ी उपलब्धि है। क्योंकि कोरोना के समय में हमने लगातार एक महत्वपूर्ण देश की भूमिका निभाते हुए अन्य देशों को भी वैक्सीनेशन की उपलब्धि दी, वैक्सीन निर्यात किए, पीपी किट निर्यात की, मास्क निर्यात किए। जो जो भारत के हक में रहा, क्षमता में रहा, वो सारा काम हमने किया। हालांकि उस, उस दौरान लगातार सरकार पे आरोप भी लग रहे थे कि आप अपने देश को छोड़कर आप अन्य देशों को वैक्सीन दे रहे हैं, अन्य देशों को मास्क दे रहे हैं, अन्य देशों को पीपी किट दे रहे हैं, यहाँ क्या होगा। पर यहाँ पर पूर्ति की भी लगातार होती रही, तो वहीं मास्क, वैक्सीन और पीपी किट लगातार अन्य जो देश, जो गरीब देश हैं या जो असमर्थ देश हैं, उनको ये चीज़ें भेजी गई। और एक देश, अच्छे देश होने के नाते, एक अच्छे पड़ोसी होने के नाते, एक वैश्विक स्तर पर अच्छी पहचान रखने वाले देश के लिए ये महत्वपूर्ण भी था। कोरोना, कोरोना ऐसी महामारी जो कि अगर बात करें तो लगभग लगभग सौ साल के बाद विश्व परिदृश्य में आई। शुरुआत दो हज़ार उन्नीस को नवंबर में वुहान से हुई थी, चीन के वुहान में। और चीन के वुहान से ये बीमारी, जब हम पहले वीडियो देखते थे तो लगता था ये बीमारी हो रही है और लगातार लोगों की मृत्यु हो रही थी, उनको, उनको उनका क्रियाक्रम लगातार किया जा रहा था अलग तरीके से। वो वीडियो हम लोग देख रहे थे। उसके बाद जो एक लहर चलती चली आई कि कोरोना फैलेगा, कोरोना वैश्विक बीमारी बनेगा, वो बात सच हुई। और अगर हम भारत की बात करें तो भारत में तीस जनवरी दो हज़ार बीस को कोरोना का पहला केस मिला था। केरल की एक छात्रा थी जो कि वुहान से पढ़कर आई थी और जब उसकी जांच की गई तो वो उसकी कोरोना संक्रमित निकली और ये भारत में कोरोना का पहला केस था, तीस जनवरी दो हज़ार बीस। उसके बाद लगातार हम लोगों ने प्रयास किए कि इसको रोका जाए, इसको रोक लगाई जाए, रोकथाम की जाए। पर उस दौरान भी जब लोग, लोगों में घबराहट थी, लोग अपने वतन वापस लौटना चाह रहे थे, तो जो इंटरनेशनल फ्लाइट थी वो हिंदुस्तान में जारी रही और उसके चलते बड़ी संख्या में लोग कोरोना संक्रमित हुए। लोगों ने डर के मारे जांच भी नहीं कराई और वही कोरोना संक्रमण का मुख्य कारण भी बना। हालांकि अगर पहली लहर की बात करें, दो हज़ार बीस की बात करें, तो कोरोना लहर के चलते इतनी लोगों की मृत्यु नहीं हुई थी। जो और जो कोरोना संक्रमण भी है उसकी रफ्तार भी वो नहीं थी कि हमारे लिए दिक्कत की बात हो। पर उसके बावजूद देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ऐतिहासिक फैसला लेते हुए अठारह मार्च को तीन दिन के लॉकडाउन का ऐलान किया। उसके बाद ये लॉकडाउन लगातार बढ़ता रहा, एक हफ्ते का हुआ, फिर दस दिन का हुआ, फिर इक्कीस दिन का हुआ और उस लॉकडाउन के दौरान ये लॉकडाउन जून तक चलता रहा। जुलाई से धीरे धीरे फिर लोगों को सहूलियत दी गई और लोगों को सहूलियत मिली। उसके बाद कई तरह से व्यापार में व्यवस्थाएं की गई, एक तरफ दुकान खुलेगी, दूसरी दुकान नहीं, सम विषम की बात की गई, तमाम तरह के बार यहाँ पर प्रयोग किए गए कि लोग इस डोज से संक्रमित ना हो, इस बीमारी संक्रमित ना हो। तो लगातार प्रयास किए गए और उसके बाद जब कोरोना को हम समझ रहे थे कि लगभग थम चुका है, उसके बाद जब दो हज़ार बीस हमारा बीता है, दो हज़ार बीस में हमने मास्क लगाते, हम लोगों ने सैनिटाइजर उपयोग करते काफ़ी प्रयास किया कि दिक्कत ना हो, पर उसके बावजूद जब।
इक्कीस का जनवरी आया, फरवरी आया और मार्च आया, और जब अप्रैल से दूसरी लहर कोरोना की शुरू हुई, वो मंजर वास्तव में कोई भुलाए नहीं भूल सकता है। और उस लहर में जिस तरह से बड़ी संख्या में लोगों ने अपनी जान गंवाई, वो क्षण भुलाए नहीं भूलता है और एक सबसे बड़ी मानव क्षति है। ये मानव क्षति केवल भारत में नहीं है, ये मानव क्षति पूरे विश्व परिदृश्य में हुई थी, पूरे विश्व में हुई थी। और लाखों लोगों ने, अगर हम कोरोना की मौत की आंकड़े की बात करें तो 75 लाख से ज़्यादा लोगों ने कोरोना के दौरान अपनी जान गंवाई। ये बड़ा आंकड़ा है। पर इस दौरान भी कुछ सीख भी हमको देके गए हैं कि जब जब हम कुदरत से खिलवाड़ करते हैं, जब जब हम कुदरत को भूल जाते हैं, जब जब हम अपना आचार विचार वैश्विक संस्कृति के मुताबिक कर लेते हैं, तब तक हमको याद दिलाने के लिए प्रकृति एक अलग रूप अपनाती है और शायद कोरोना महामारी उसका ही रूप थी। और जब दूसरी लहर आई, लोगों की जान गई बड़ी संख्या में, तब लोगों ने जाना कि हाँ, महामारी ये होती है और हमको कैसे बचना है। और उस दौरान प्रयास किया गया कि वैक्सीनेशन बनाया जाए और वैक्सीनेशन की शुरुआत हुई। और अगर हम वैक्सीनेशन की बात करें, सोलह जनवरी शुरुआत हुई थी और 16 जनवरी 2021 को जो शुरुआत मैं आपको बता दूं कि सबसे पहले शुरुआत वो हेल्थ वर्कर के लिए, जो स्वास्थ्यकर्मी उनके लिए शुरुआत हुई। उसके बाद जो अगले टारगेट था वो टारगेट था पुलिसकर्मी, जो आपके फ्रंट लाइन वर्कर हो गए, पुलिसकर्मी हो गए, सेना के लोग गए, इनके लिए व्यवस्था लाई गई। उसके बाद जो अगला चरण था उस चरण में कहा गया कि जो 60 साल से ऊपर बुजुर्ग हैं उनको लगाई जाए, उनको वैक्सीन लगाई गई। उसके बाद जो अगला चरण था उसमें 45 से 60 साल के लोगों को वैक्सीन लगाई गई। फिर दो चरणों में वैक्सीन लगाई जाने लगी, 18 से 45 साल और 45 साल से ऊपर। 45 साल से ऊपर चाहे वो 80 साल का बुजुर्ग हो चाहे 75 साल का बुजुर्ग हो लगेगी। तो वहीं 18 साल से 45 साल के जो हैं उनके लिए अलग वैक्सीन की व्यवस्था की गई थी, डोज की। इस दौरान कोविशील्ड और कोवैक्सीन दोनों स्वनिर्मित वैक्सीन है और इनका भरपूर उपयोग किया गया। और इनके उपयोग के बाद सबसे बड़ी जो उपलब्धि हमारी रही वो रही मानव जीवन की क्षति को रोकना। यानी हमने अधिकांश क्षेत्रों में जिस तरह से अभियान चलाया, अधिकांश क्षेत्रों में लोगों को संशय हटाया, भ्रांति हटाई और वो भ्रांति हटाते हटाते एक अभियान बन गया। और उसके बाद लोगों ने वैक्सीन को समझा और वैक्सीन कराया, तब हमने कोरोना महामारी में अपने लोगों को बचा पाया। और ये वैक्सीनेशन की ही व्यवस्था थी कि जब 2022 में, मैं आपको बता दूं, 2022 में दिसंबर के बाद कोरोना के मामले फिर आने शुरू हुए थे और एक नया वेरिएंट कोरोना का आया था, वो था ओमिक्रॉन। हालांकि जो वैज्ञानिक थे वो उनका तर्क था कि ओमिक्रॉन ज़्यादा खतरनाक नहीं है, पर हम किसी भी कोरोना वेरिएंट को हल्का नहीं ले सकते हैं।
जैसे जैसे कि पहले कहा जा रहा था पहली लहर में, जो कि 2020 में आई थी, मार्च 2020 में, और कहा जा रहा था कि ये कोरोना की लहर है और ये खतरनाक है, पर उस लहर से उतनी ज़्यादा जनहानि हमारे देश में नहीं हुई थी जितनी कि दूसरी लहर, यानी जब लहर अप्रैल 2021 में आई थी। और तीसरी लहर अगर बात करें तो तीसरी लहर आई थी दिसंबर 2021 से शुरुआत हुई थी। इसको शुरुआत हम जनवरी मान सकते हैं, जनवरी में इसकी शुरुआत हुई जनवरी 2022 में, और लगभग लगभग दो महीने ये लहर चली, तीन महीने, दो से तीन महीने लहर चली। और इस लहर का असर जो है वो देश के पांच विधानसभा चुनाव पर ही पड़ा। रैलियां रोक दी गई, सीमित रैलियां कराई गई और कम लोगों के साथ आपको चुनाव प्रबंधन की बात कही गई, कन्वेंसिंग की बात कही गई कि आप अपने चुनाव प्रचार के लिए कम से कम लोगों के साथ जाएं। ये गाइडलाइन बनाई गई थी चुनाव के समय और इन गाइडलाइन के तहत लोगों ने काम भी किया। हालांकि चुनाव के बाद धीरे धीरे जो कोरोना की जो तीसरी लहर थी, जो ओमिक्रॉन वाली लहर थी, ये कम हुई। हालांकि अगर हम आंकड़ों की बात करें तो 20 से लेकर 22 तक तीन लहरों में एक आईसीएमआर की रिपोर्ट है कि देश का अधिकांश नागरिक कोरोना के संकट में आया, पर वैक्सीनेशन के चलते, मजबूत प्रतिरोधक क्षमता के चलते उनको कोरोना हुआ भी तो वो उससे जीत गए। और साथ ही साथ इस दौरान तमाम तरह के प्रबंधन हमारे सामने आए, हमने कुछ सीख ली और स्वास्थ्य सेवा को दुरुस्त करने की बात कही। कोरोना समय में जो सबसे बड़ी समस्या रही वो ऑक्सीजन प्लांट की रही और जिसके लेकर लगातार देश भर में अभियान चलाया गया और अभी भी लगातार जो ऑक्सीजन प्लांट है वो लगाए जा रहे हैं। क्योंकि अगर कोरोना में सबसे समस्या जो रही थी वो ऑक्सीजन प्लांट की रही थी, ऑक्सीजन की रही थी और लोग ऑक्सीजन सिलेंडर के लिए लाइन लगा रहे थे। उस समय हमने जाना था कि बड़े बड़े देश जिनकी स्वास्थ्य सेवाएं सबसे बेहतर हैं वो भी कोरोना महामारी में अपने लोगों को बचा नहीं पा रहे। उसके बावजूद हमने बेहतरी बेहतर प्रबंधन के साथ कोरोना से लड़ाई की। ये कोरोना से लड़ाई की समय समय था जब हमने जो अभियान है वैक्सीनेशन का वो बेहतर तरीके से निभाया और मात्र 18 महीने में 200 करोड़ लोगों का वैक्सीनेशन करके दिखाया। ये दो सौ करोड़ वैक्सीनेशन डोज ऐसे ही नहीं लगी है, अभियान चलाया गया। ये ये जो वैक्सीन डोज का अभियान वो स्पष्ट करता है कि लोगों ने इस वैक्सीन को समझा और जाना कि अगर हम वैक्सीन नहीं लगवाएंगे तो हम कोरोना की चपेट में कभी आ सकते हैं, और आते भी हैं तो वैक्सीन से हमारी जान बच सकती है, क्योंकि कोरोना के खिलाफ केवल वैक्सीन ही कारगर है। 200 करोड़ वैक्सीनेशन डोज लगाना हंसी खेल नहीं है और मात्र 18 महीने में इस रिकॉर्ड को पूरा करना अपने आप में एक बड़ी उपलब्धि है।
साथ ही साथ अगर हम देश में कोरोना के समय की, की बात करें तो हमारे देश में तमाम तरह की नीति लाई गई, जिसमें मुफ्त राशन की व्यवस्था भी रही। और मुफ्त राशन की व्यवस्था के चलते कोरोना में लगातार जब देश संघर्ष कर रहा था और लोग अपनी जीविका के लिए परेशान थे, लोगों का पैसा नहीं था, नौकरी जा चुकी थी, तब देश के प्रधानमंत्री द्वारा मुफ्त राशन योजना की शुरुआत की गई। और मैं आपको बता दूं 80 करोड़ से ज़्यादा लोगों को यहाँ पर मुफ्त राशन दिया गया प्रधानमंत्री राशन योजना के तहत, और अलग अलग राज्यों में मुख्यमंत्री राशन योजना के तहत भी लोगों को डबल राशन मिला। अपने आप में बेहतरीन पहल है, क्योंकि 80 करोड़ लोगों को राशन उपलब्ध कराना ये आज तक किसी भी देश में संभव नहीं हुआ है। विश्व स्वास्थ्य संगठन उसने भी अगर राशन उपलब्ध कराया था तो अब तक अपने अपने स्तर पे और बेहतर प्रबंधन के दम पे जो विश्व स्वास्थ्य संगठन है उसने भी केवल केवल तेरह दशमलव पाँच करोड़ लोगों को ही राशन उपलब्ध करा पाया था अपने माध्यम से। ये विश्व का आंकड़ा है। तो वहीं भारत में राशन योजना के चलते 80 करोड़ से ज्यादा लोगों को निःशुल्क राशन दिया गया। वैक्सीन ये आपकी सुरक्षा के लिए और राशन आपकी जीविका के लिए कि अगर आप परेशान हैं, आपके पास रोजगार नहीं है, आप समस्या में हैं, आपके पास परिवार है, आप कमा नहीं पा रहे हैं, आप निकल नहीं पा रहे हैं, लॉकडाउन चल रहा है, नौकरी जा चुकी है, तो यहाँ पर आपकी सरकार आपको भूखा नहीं रहने देगी, उसके लिए राशन की व्यवस्था करी गई थी। और उसके बाद कई राज्यों में राशन की व्यवस्था ऐसी भी की गई कि आटा, गेहूं और चावल के साथ आपको दाल भी दी गई, आपको नमक भी दिया गया, आपको तेल भी दिया गया। और जो मैंने आपको आंकड़ा बताया वो आंकड़ा इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि ये आंकड़ा हमने स्पष्ट किया है कि हमने विश्व स्वास्थ्य संगठन से ज्यादा यहां पर आंकड़ा दिया है राशन बांटने में, यहां रिकॉर्ड बनाया राशन बांटने में। और विश्व परिदृश्य पे भारत एक एकमात्र देश है जिसने अपने निवासियों को, अपने देश की जनता को 80 करोड़ लोगों को राशन दिया है, वो भी निःशुल्क। अपने आप में एक बड़ी उपलब्धि। और हम इस उपलब्धि को इसलिए बेहतर भी मानते हैं क्योंकि अगर इस उपलब्धि को हम बेहतर नहीं मानेंगे तो एक बात स्पष्ट होगी कि हमने कोरोना महामारी से कुछ सीखा नहीं। आज कोरोना महामारी जिस तरह से अभी केस आ रहे हैं, अभी भी लगातार लोग संक्रमित हो रहे हैं, पर इस संक्रमण के दौरान आपने एक बात जरूर ध्यान दी होगी कि कोरोना से संक्रमित जरूर लोग हो रहे हैं, आंकड़े जरूर आते हैं, पर जो मृत्यु दर है बड़ी कम है। और मृत्यु दर कम होने का कारण ही यही है कि हमारे देश का अधिकांश आबादी उसका कोरोना वैक्सीनेशन हो चुका है। और साथ ही साथ यहाँ पर 10 अप्रैल से एक अलग व्यवस्था शुरू की गई है। 10 अप्रैल के बाद से 60 साल के ऊपर की आयु के लोगों को एक प्रिकॉशन डोज दी जा रही है, बूस्टर डोज। यानी अगर आपके कोरोना की जो वैक्सीन लगी तो उसके अगर इफेक्टिवनेस यानी उसकी जो प्रभाव अगर खत्म हो गया हो तो आप बूस्टर डोज भी ले सकते हैं, प्रिकॉशन डोज भी ले सकते हैं।
जिससे कि आपके अंदर कोरोना के खिलाफ लगातार क्षमता बनी रहे, प्रतिरोधक क्षमता बनी रहे। और साथ ही साथ अभी हाल में ही 11 जुलाई से एक अलग व्यवस्था की गई है कि आप जो 18 साल से ऊपर के लोग हैं वो भी नज़दीकी स्वास्थ्य केंद्र में जाकर, सरकारी स्वास्थ्य केंद्र में जाकर वहां से कोरोना की प्रिकॉशन डोज या बूस्टर डोज ले सकते हैं, वो भी निःशुल्क। एक व्यवस्था और कर दी गई है। तो यहाँ पर सरकार का प्रयास ये है, पहली डोज, दूसरी डोज, और अगर आपकी डोज का अंतराल बढ़ गया है और आपको लगता है कि कोरोना के खिलाफ आपकी क्षमता में कुछ कमी आ रही है, प्रतिरोधक क्षमता में कमी आ रही है, वैक्सीन के जो वैक्सीन आपका लास्ट टाइम हुआ था, पिछली बार हुआ था, उसका समय काफ़ी गुजर चुका है, तो मैं आपको बता दूं कि आप जाके प्रिकॉशन या बूस्टर डोज ले सकते हैं। ये, ये सरकार ने शुरुआत कर दी है। दस अप्रैल से साठ साल के लोगों के ऊपर की डोज शुरू हुई है, तो अभी जुलाई में अठारह साल से ऊपर के लोगों के लिए प्रिकॉशन या बूस्टर डोज की शुरुआत हो चुकी है। तो यहाँ पर मुद्दा केवल एक है और मामला केवल एक है और संज्ञान केवल एक है, वो है कि हमने 200 करोड़ वैक्सीनेशन डोज का रिकॉर्ड पूरा कर लिया है और रिकॉर्ड पूरा करने वाले विश्व के दूसरे देश हैं। पहले भी हमने रिकॉर्ड बनाया था 2021 में भी और 2022 में भी हमने रिकॉर्ड बनाया है और लगातार हम कोरोना के खिलाफ अपने वैक्सीनेशन अभियान को जारी रखेंगे, क्योंकि वैक्सीनेशन अभियान को हमने चुनौती के रूप में लिया है और इस चुनौती, चुनौती का ही परिणाम है कि हमने मात्र 18 महीने में 200 करोड़ वैक्सीनेशन डोज का जो उपलब्धि है वो हासिल की है। देश में लगातार अभी भी निःशुल्क राशन दिया जा रहा है प्रधानमंत्री राशन योजना के तहत और अलग-अलग राज्यों में मुख्यमंत्री राशन योजना के तहत, क्योंकि देश में जनता बहुत आवश्यक है और जनता की जीविका बहुत आवश्यक है। अगर लोग परेशान हैं तो निश्चित रूप से उनकी रोटी के लिए, उनकी खाद्य समस्याओं के लिए सरकार हमेशा खड़ी और बेहतर काम करती नजर आ रही है। पर साथ ही साथ हमको कोरोना से कुछ सीखने मिला है, उस, उस सीख के चलते हमको मास्क, हमको सैनिटाइजर, इनका उपयोग करते रहना, आज भी हमको दो गज दूरी मास्क जरूर की जो नीति बनाई गई थी उस पर चलना पड़ेगा। और साथ ही साथ यहाँ पर एक बात और भी है, मैं आपको बताऊं कि अगर आप चाहते हैं कि कोरोना महामारी पूरे विश्व पर से हट जाए, इसके लिए आप शुरुआत करिए, वैक्सीनेशन लगाइए और जो कोरोना नियम बनाए गए उनका पालन करते रहिए। सरकार आपके साथ है, पर जो शुरुआत है वो आपको करनी पड़ेगी। साथ ही साथ आप किसी चीज़ का इंतजार मत करिए, अपनी सावधानी आप बरतिए, क्योंकि कहा जाता है ना कि उपचार से बेहतर सावधानी है, सावधानियां उपचार से बेहतर है। अगर आप अपना सावधानी रखेंगे तो निश्चित रूप से आपको उपचार वाली अवस्था में जाना ही नहीं पड़ेगा। तो बड़ी उपलब्धि, बड़ी चुनौती, और भारत ने उस उपलब्धि को हासिल किया है। और निश्चित रूप से वैश्विक स्तर पर जिस तरह से लगातार भारत की जो एक कद है वो लगातार बढ़ता जा रहा है, आने वाले समय में हम विश्वगुरु बनेंगे। और साथ ही साथ देश की जनता से भी मैं अपने इस कार्यक्रम के माध्यम से निवेदन करूंगा कि कोरोना अभी वैश्विक स्तर पर खत्म नहीं हुआ, लगातार मामले आ रहे हैं। स्वस्थ रहिए, अपने आप को सुरक्षित रखिए और अपने आसपास के लोगों को भी जागरूक करते रहिए कि जागरूक करना ही बहुत आवश्यक है। एक अच्छे पड़ोसी, एक अच्छे व्यक्ति, एक अच्छे नागरिक होने का कर्तव्य निभाइए और देश की जो इस समय कोरोना महामारी की जो लड़ाई चल रही है उसमें सहभागी बनते रहिए। तो आज की चर्चा में इतना ही, नमस्कार। ठीक है सर।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।